तो फ्रेंड आज आप सभी के लिए सौरमंडल से पैंतीस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आए हुए हैं, तो आप सभी इस सारा क्वेश्चन को याद करने का कोशिश कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। चलिए आज का फर्स्ट क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पे। फर्स्ट क्वेश्चन ये बन रहा है अपना कि सौरमंडल में कितने ग्रह हैं। ए राइट आंसर है आठ ग्रह हैं सौरमंडल में। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन ये बन रहे हैं कि सौर प्रणाली की खोज किसने की थी। तो सी राइट आंसर है कॉपरनिकस ने सौर प्रणाली की खोज की। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन ये बन रहे कि नॉर्वे में अर्धरात्रि के समय सूर्य कब दिखाई देता है। सी राइट आंसर है इक्कीस जून को नॉर्वे में अर्धरात्रि के समय सूर्य दिखाई देता है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन ये बन रहे किस ग्रह को शाम का तारा कहा जाता है। इवनिंग स्टार किस ग्रह को कहा जाता है। बी राइट आंसर है शुक्र ग्रह को शाम का तारा या भोर का तारा भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन यह है कि सूर्य के मध्य भाग को क्या कहा जाता है। बी राइट आंसर है प्रकाश मंडल कहा जाता है इसे। सूर्य के मध्य भाग को प्रकाश मंडल कहा जाता है। बी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या बन रहे हैं, किसी ग्रह के चारों ओर परिक्रमा करने वाले छोटे आकाशीय पिंड को क्या कहते हैं। बी राइट आंसर है इसे उपग्रह कहा जाता है। किसी ग्रह के चारों ओर परिक्रमा करने वाले छोटे आकाशीय पिंड को उपग्रह कहते हैं और वही सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले को ग्रह कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन ये बन रहे हैं कि आकार के अनुसार सौरमंडल में ग्रहों का अवरोही क्रम है। तो हम सभी कह सकते हैं अवरोही क्रम में अगर ग्रह को सजाएं तो option number A right answer हो जाएंगे। बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, पृथ्वी, शुक्र, मंगल, बुध। मतलब कि सबसे बड़ा ग्रह जो है वह बृहस्पति है, उसके बाद शनि है, अरुण है, तब वरुण, तब पृथ्वी, तब शुक्र, तब मंगल, तब बुध। बुध सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह है। सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति, सबसे छोटा ग्रह बुध। अगला क्वेश्चन देखिए, सूर्य के सबसे पास कौन सा ग्रह है। ए राइट आंसर है बुध ग्रह सूर्य के सबसे नजदीक ग्रह है, जिसके पास कोई उपग्रह की संख्या नहीं है। बुध और शुक्र के पास कोई उपग्रह की संख्या नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिए, सौरमंडल के बड़े उपग्रहों में से एक टाइटन निम्न में से किसका उपग्रह है।
बी राइट आंसर है ये शनि का उपग्रह है। टाइटन शनि का उपग्रह है। अगला क्वेश्चन देखिए, अंतरिक्ष में कुल कितने तारामंडल है? तो याद रखिएगा आप सभी बी राइट आंसर है कुल अठासी तारामंडल है अंतरिक्ष में। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। अगला क्वेश्चन ये बन रहे कि सूर्य के संगठन में सहायक गैसें। डी राइट आंसर है हाइड्रोजन एवं हीलियम। सबसे अधिक मात्रा में हाइड्रोजन पाए जाते हैं सूर्य में, समथिंग इकहत्तर प्रतिशत तक, उसके बाद हीलियम पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट ओलंपिया कोलंबस पर्वत किस ग्रह पर स्थित है? राइट आंसर ऑप्शन में देंगे मंगल ग्रह पर स्थित है नेक्स्ट ओलंपिया कोलंबस पर्वत। इस ग्रह को लाल ग्रह के नाम से जाने जाते हैं और यहाँ पर जीवन की संभावना है। जिस प्रकार से पृथ्वी पर जीवन की संभावना है, जीवन व्यतीत हो रहे हैं, उसी प्रकार से अनुभव लगाया जा रहा है कि मंगल ग्रह पर भी जीवन की संभावना है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन ये बन रहे हैं, निम्नलिखित में से किन दो ग्रहों को छोड़कर शेष सभी ग्रह सूर्य के चारों ओर वामावर्त घूमते हैं? डी राइट आंसर है शुक्र और अरुण ग्रह। यह ग्रह जो है कि उल्टा दिशा से परिक्रमा करते हैं सूर्य का, ये पूर्व से पश्चिम की ओर परिक्रमा करते हैं और बाकी बात जो अन्य ग्रह हैं वह पश्चिम से पूर्व की ओर परिक्रमा करते हैं। तो ध्यान में रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सा ग्रह हरे प्रकाश को उत्सर्जित करता है? डी राइट आंसर है वरुण ग्रह करते हैं, जो कि सबसे दूर स्थित ग्रह है। अगला क्वेश्चन देखिए, हेली धूमकेतु का आवर्तकाल होता है। बी राइट आंसर है छिहत्तर वर्ष का आवर्तकाल होता है हेली नामक धूमकेतु का। ये हर छिहत्तर वर्ष में दिखाई देते हैं। इससे पहले जो दिखाई दिए गए थे वह उन्नीस सौ छियासी में दिखाई दिए गए थे और आगे जो दिखाई देंगे वह दो हज़ार इकसठ में दिखाई देने का संभावना है पृथ्वी पर से। अगला क्वेश्चन देखिए, सूर्य तथा पृथ्वी के निकटतम ग्रह क्रमशः कौन से हैं? सूर्य और पृथ्वी के निकटतम ग्रह क्रमशः कौन से हैं? तो हमसे कह सकते हैं सूर्य के निकटतम ग्रह हैं बुध और पृथ्वी के निकटतम ग्रह हैं शुक्र। Option number A right answer हो जाती है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। अगला क्वेश्चन ये बन रहे कि ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा कहलाती है। डी राइट आंसर है अभिनव तारा को विस्फोटी तारा के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, आकाश का सबसे चमकदार तारा है। डी राइट आंसर है सीरियस, ये आकाश का सबसे चमकदार तारा है। प्रोक्सिमा सेंचुरी ये सूर्य के बाद सबसे नजदीक तारा है। अगला क्वेश्चन देखिए, एक ग्रह के अपने कक्ष में सूर्य से अधिकतम दूरी को क्या कहा जाता है?
राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे, अपसौर कहा जाता है इसे। और ये जो होते हैं वह चार जुलाई को होते हैं, तो ध्यान में रखिएगा आप सभी, चार जुलाई को। और उपसौर जो होते हैं ये तीन जनवरी को होते हैं और इस समय सूर्य और पृथ्वी के बीच दूरी कम होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन एक तारा है? डी राइट आंसर है सूर्य क्या है? एक तारा है, जबकि चंद्रमा क्या है? एक उपग्रह है। शुक्र और पृथ्वी ये दोनों ग्रह हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, विश्व के कितने धरातल में पानी है? तो राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे, सत्तर से लेकर इकहत्तर प्रतिशत तक क्या है? पूरे पृथ्वी पर पानी है, पूरे विश्व में पानी है। और धरातल की संख्या कितनी है? उनतीस से लेकर तीस प्रतिशत तक। अगला क्वेश्चन ये है कि उत्तरी ध्रुव की खोज किसने की थी? ए राइट आंसर है रॉबर्ट पियरी ने उत्तरी ध्रुव की खोज की थी। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। अगला क्वेश्चन ये है कि साउथ पोल पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? डी राइट आंसर है एमंडसेन था। अगला क्वेश्चन देखिए, पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है। बी राइट आंसर है पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है पृथ्वी, जिसके कारण से दिन और रात होते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, किस ग्रह को नीला ग्रह भी कहते हैं? चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव के लिए आप सभी राइट आंसर कीजिएगा, किस ग्रह को नीला ग्रह भी कहते हैं? ए राइट आंसर है पृथ्वी को नीला ग्रह के नाम से जाना जाता है, क्योंकि यहाँ पे लगभग इकहत्तर प्रतिशत भाग पे जल ही पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, दिन एवं रात होने का कारण है। ए राइट आंसर है पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन। पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन के कारण दिन एवं रात होता है, जो कि घूर्णन करते हैं पश्चिम से लेकर पूर्व की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए, पृथ्वी के अतिरिक्त किस ग्रह पर मानव उपस्थिति की संभावना है? ए राइट आंसर है मंगल ग्रह पर। मंगल ग्रह पर यह अनुमान लगाया जा रहा है कि वहां आदमी रह सकते हैं, जीवन संभव है। जिस प्रकार से पृथ्वी पर जीवन संभव था, उसी प्रकार से मंगल ग्रह पर भी आदमी रह सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, पृथ्वी पर दिन रात की अवधि समान होती है। बी राइट आंसर है भूमध्य रेखा पर, जिसे विषुवत रेखा के नाम से भी जानते हैं या जीरो डिग्री अक्षांश रेखा भी कहा जाता है इसे। यहाँ दिन रात की अवधि बराबर होती है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, ऋतुएं निम्नलिखित के कारण होती है।
बी राइट आंसर है सूर्य के चारों ओर पृथ्वी का परिक्रमण के कारण ऋतु परिवर्तन होते रहते हैं, ऋतु चेंज होती रहती है ऋतुएं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, सौर मंडल का सबसे छोटा उपग्रह कौन है? बी राइट आंसर है डीमोस। डीमोस जो है ये सौर मंडल का सबसे छोटा उपग्रह है जो कि मंगल का उपग्रह है। अगर यही पूछ ले सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है तो क्या बोलेंगे आप सभी? गेनीमिड। गेनीमिड सबसे बड़ा उपग्रह है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, शूमेकर लेवी नाइन धूमकेतु किस ग्रह से टकराया था? सी राइट आंसर है बृहस्पति ग्रह से टकराया था। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, सूर्य के रासायनिक मिश्रण में हाइड्रोजन का प्रतिशत कितना है? ए राइट आंसर है इकहत्तर प्रतिशत तक हाइड्रोजन पाए जाते हैं सूर्य में। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, सूर्य का प्रकाश धरती तक पहुंचने में कितने मिनट का समय लेता है? ए राइट आंसर है आठ पॉइंट तीन सेकंड का समय लेता है या आठ पॉइंट सोलह भी दिया रहता है। अगला क्वेश्चन देखिए, शांत समुद्र और तूफानों का महासागर निम्न में से कहां स्थित है? ए राइट आंसर है चंद्रमा पर स्थित है। चंद्रमा पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, चंद्रमा से पृथ्वी तक प्रकाश पहुंचने में लगने वाला समय है। डी राइट आंसर है दो सेकेंड से कम ही लगता है, समथिंग वन पॉइंट फाइव second या वन पॉइंट सिक्स सेकेंड का समय लगता है चंद्रमा से पृथ्वी तक प्रकाश पहुंचने में। तो ध्यान में रखिएगा आप सभी। तो चलिए आज के लिए इतना ही। आज के इस टॉपिक में हम सभी पैंतीस क्वेश्चन कवर किए सौरमंडल का। हमें उम्मीद है कि सारा क्वेश्चन आपको याद हो गए होंगे सौरमंडल का और सारा चीज आपका क्लियर हो गए होंगे। अगर क्लियर नहीं हुए तो आप सभी फिर से एक बार वीडियो को कवर कर लीजिएगा, रिपीट कर लीजिएगा आप सभी, ताकि प्रॉपर तरीके से यही आपको याद हो जाए, कहीं जाने का जरूरी ना पड़े आपको। तो चलिए आज के लिए इतना ही। आज के ये वीडियो कैसा लगा आप सभी को नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आज का वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा आप सभी। देखिए जो चैनल से नहीं जुड़े हुए सब चैनल से जुड़िए, नीचे का सब्सक्राइब बटन दिया है उसे सब्सक्राइब करके घंटी को प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं, जय हिंद, वंदे मातरम। अपना ध्यान रखिएगा आप सभी, पढ़ाई आप सभी करते रहिएगा। जय हिंद।